अब कुछ डेटा पॉइंट्स आए हैं, उसमें क्या पढ़ना है, ओवरऑल सिचुएशन ग्लोबल मार्केट्स में कैसी उभर कर आ रही है, इस सब पर बातचीत करेंगे। एंड आई थिंक आज से जापान के बाजार फिर से कारोबार करते दिखाई देंगे। ऑफ कोर्स जापान में जो त्रासदी हुई है अर्थक्वेक के चलते और उसके बाद वो जो प्लेन क्रैश हुआ आ, उसको लेकर थोड़ी सी चिंता थी, लेकिन आज देखिए अपने ईयर एंड हॉलिडे को मनाने के बाद जब जापानी बाजार खुले हैं तो वहां पर 500 पॉइंट का कट देखने को मिला है। तो पिछले दो तीन ट्रेडिंग सेशंस में जो ग्लोबल मार्केट्स करेक्ट हुए उससे उनको कैचअप भी करना है। कॉस्पी कमजोर, स्ट्रेट टाइम्स यानी कि सिंगापुर के मार्केट में भी हम कमजोरी ही देख रहे हैं। अब ऐसे में आज के लिए क्या क्यूज है? पहले अमेरिका से, दूसरा ऑफ कोर्स भारतीय बाजार में कल जिस तरह का ब्रेकडाउन देखने को मिला है निफ्टी आईटी में, आपके एचडीएफसी बैंक में, वो आज के लिए क्या सेटअप उभर कर लेकर आएगा, इस सब पर बातचीत करेंगे। नीरज हमारे साथ जुड़ गए हैं दिल्ली से, वीरू भी। गुड मॉर्निंग नीरज जी, बताइए एक और सत्र और कल nasdaq के साथ साथ तो डाउ भी फिसलने लगा है, ये जो रेट हाइक हुई है क्या वो फाइनली अब जाकर इम्पैक्ट कर रही है? वही कुछ कमेंट्स आ रहे थे।
या एग्जैक्टली <clears throat> जब भी पॉलिसी को समझना हो ना तो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स लैग से इम्पैक्ट करते हैं। तो हम लोग लगातार कह भी रहे थे कि बहुत लेट से इम्पैक्ट होगा और वो इम्पैक्ट दिख रहा है। लेकिन जो होप थी ना रेट कट की, वो धीरे धीरे रियलिस्टिक हो रही है। कल fed के मिनट्स आए, उस मिनट्स में लोग ये उम्मीद कर रहे थे कि कुछ ऐसा लिखा होगा, ऐसा कुछ होता नहीं उसमें। उन्होंने साफ तौर पे ये कहा कि इन्फ्लेशन को रोकने के जो उपाय किए गए हैं वो काम करते दिख रहे हैं और इसीलिए इन्फ्लेशन कंट्रोल में आता हुआ दिख रहा है। हालांकि अभी भी रिस्क है, जो एक स्टैंडर्ड लैंग्वेज होती है उसमें लिखा गया, उसमें ये कहीं जिक्र या आभास नहीं है कि कब से कट होगा। कट होने के बारे में संकेत दिख रहे हैं उसमें कि दो तीन कट आ सकते हैं 2024 में, लेकिन कब से होगा इसके संकेत नहीं है। तो इसलिए जो मार्च की होप थी कि मार्च में रेट कट होगा, 78% तक और उसमें चले गए थे, अब वो घट के 67% पे आ गए हैं। तो कल भी मैं कह रहा था कि रियलिस्टिक होना चाहिए, इतनी जल्दी रेट कट नहीं होगी। तो जो होप बिल्ट हुई थी ना ग्रोथ स्टॉक्स में, खासतौर पे आईटी स्टॉक्स में, उसमें तगड़ी गिरावट कल भी देखने को मिली। कल भी आप देखिए nasdaq में पौने दो सौ पॉइंट की कट आई है और तमाम सारे जो बड़े स्टॉक्स हैं उसमें एक से लेकर चार परसेंट तक की गिरावट देखने को मिली है। जो सुपर सेवन मैग्निफिसेंट कहे जाते हैं उन सब में कमज़ोरी आई है। डाउ में भी कमज़ोरी आई है क्योंकि जो बड़े वाले स्टॉक्स थे डाउ कंपोनेंट के, उसमें भी बिकवाली आई है। तो ये अभी प्योरली आप ये समझिए कि जो होप डिमिनिशिंग हो रही है उसके कट्स हैं और साथ ही रियलिस्टिक नतीजों से पहले लोग अपनी कट करें। कल भी बहुत सारे डाउनग्रेड्स ब्रोकरेजेस ने दिए हैं, तो उसका भी असर देखने को मिला। तो fed की जो मीटिंग जनवरी में शेड्यूल्ड है, उस मीटिंग से आपको और क्लैरिटी मिलेगी कि रेट कट के बारे में fed क्या इरादा रखता है। तो मुझे लगता है कि ये उसी के तहत प्रॉफिट बुकिंग हो रही है और ये प्रॉफिट बुकिंग और भी हो सकती है क्योंकि nasdaq में बहुत तेज़ी है।
जो रसल 2000 इंडेक्स ने कल वो बहुत गिरा है, पौने तीन परसेंट, और वो पिछले दो ट्रेडिंग सेशन नए साल के और एक लास्ट दिन का था, तीनों दिन में अच्छा खासा गिरा है। तो प्रॉफिट बुकिंग प्योरली दिख रही है। दूसरा कल का हाईलाइट crude था, उसमें एक तेज़ उछाल देखने को मिली। तो वो तेज़ उछाल इसलिए देखने को मिली कि लीबिया में एक अनरेस्ट हो गया है वहाँ पे, तो जो उनकी जो ऑयल फील्ड है सहारा वाली वो डिसरप्ट हो गई है, वहाँ से तीन lakh barrel per day crude निकलता है, तो डिसरप्शन में चला गया। तो एक शॉर्ट टर्म के लिए एक ब्लिप है ये। इसको फिर कह रहा हूँ कि मत मानिएगा कि इससे crude बहुत ऊपर जाएगा, crude फिर नीचे गिरेगा, क्योंकि ये जो टेम्प्रेरी प्रॉब्लम्स आती रहती है छोटे छोटे देशों से, इनकी वजह से थोड़ा बहुत सस्टेन करने की कोशिश करते हैं। दरअसल crude की कहानी बहुत डिफरेंट हो गई है। सऊदी अरब ये चाहता है या रशिया ये चाहते हैं या ओपेक की जो बड़ी कंट्रीज चाहती हैं कि प्राइस ऊपर जाए, तो उसके लिए वो बार बार प्रोडक्शन कट कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद crude ऊपर नहीं जा रहा क्योंकि बहुत सारे छोटे छोटे देश ज़बरदस्त सप्लाई कर रहे हैं और ईरान की तरफ से बहुत ज़्यादा सप्लाई हो रही है। और आपको बता दूं कि चीन जो सेकंड लार्जेस्ट इंपोर्टर है crude का, वो ईरान से और रशिया से खूब तेल खरीद रहा है। तो जो ओपेक का तेल है वो नहीं बिक रहा है मार्केट में, इसलिए सप्लाई ओवर बनी हुई है और प्राइस बार बार नीचे आते हैं। तो आज की जो तेज़ी है इसको बहुत सीरियसली लेने की ज़रूरत नहीं है, एक दो दिन में फिर शांत हो जाएगी, नीचे आ जाएगा crude.
तो crude चिंता की वजह नहीं है, चिंता की वजह है कि अमेरिकी मार्केट्स में जो लगातार बिकवाली बन रही।
सच का सामना।
हाँ, सच का सामना। और मैं देख रही थी वो fed के मेंबर, एफओएमसी मेंबर बाकिन ने जो बयान दिया, उन्होंने बोला कि देखिए हाँ, हम एक सेटअप में ऐसे उतर रहे हैं कि दरें कम होंगी, लेकिन आप इस एक और रेट हाइक को नजरअंदाज नहीं कर सकते वर्स्ट केस सिनेरियो में।
हाँ,
और वर्स्ट केस सिनेरियो ये का तो एक अंश तो देखने को ही मिल रहा है, डीलेड लैंडिंग, वो तो उसके असर अभी नजर आ रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये जो बीच में उम्मीद थी कि कमेंट्री बदलेगी अगले हफ्ते IT कंपनियों की, वो तो फिर वॉश आउट हो जाएगी।
देखिए, इसको मैं आगे कह रहा हूँ ना कि एक होता है कि इंटरप्रिटेशन और एक होता है कि रियली क्या हो रहा है। जो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं वो इस पक्ष में है कि रेट कट होगा ही, उसमें कोई शक नहीं है। लेकिन बीच बीच में ऐसे स्टेटमेंट या कोई चीज़ निकल के आ जाती है तो नैरेटिव्स बदलने लगते हैं, बट बेसिक में कुछ नहीं चेंज हुआ है। लेकिन आ, कल हो जाएगा वो ऐसा बिल्कुल नहीं। ये fed के मिनट्स को अगर आप ध्यान से पढ़े तो उसमें भी यही बात लिखी हुई है कि रेट कट की पूरी संभावना बनती है क्योंकि इंडिकेटर्स वैसे दिख रहे हैं, लेकिन वो कब होगा ये कोई नहीं बता सकता। मार्च की तो अब जैसे मेरी होप ये है कि जून में कट होगा, किसी को लगता है मार्च में होगा, तो जो जितना नियर पहुंचेगा मार्केट उस हिसाब से रिएक्ट करने लगता है, तो उसलिए मुझे लगता है। और ये जनवरी की मीटिंग भी जो होने वाली है ना, इसमें बहुत क्लैरिटी आ जाएगी।
हाँ, चलो वहां पर मामला थोड़ा सा और साफ होता हुआ दिखाई देगा, लेकिन क्लियरली अभी भी थोड़ा सा तैनात रहने की ज़रूरत है जब तक फाइनली वो हम रेट कट्स के करीब नहीं आ जाते हैं। अब वो इट्स एनीबडीज गेस कि वो मार्च में हो या जून में हो या फिर जुलाई अगस्त में हो। आ, अच्छा इस बीच आ, कल का डेटा पॉइंट आपकी स्क्रीन पर आएगा। कल देखिए भारतीय बाजार में जिस तरह का स्लाइड देखने को मिला, एक तो निफ्टी हमने आपको दिखाया, निफ्टी आईटी भी आप स्क्रीन पर रखिएगा क्योंकि वहीं से हम देख रहे थे मेजर करेक्शन देखने को मिल रहा था। वीरू, ये दो डेटा पॉइंट्स थे क्योंकि कल जब हम बाजार वाइंड डाउन कर रहे थे निफ्टी ज्यादा कमजोर था निफ्टी बैंक के सामने, निफ्टी आईटी बिखर रहा था और वो स्क्रीन पर हम डिस्कस भी कर रहे थे। इससे क्या फिलहाल सार निकाला जाए, क्योंकि ओवरनाइट अगर आप देखिए जो डेटा पॉइंट आया है एफआईआई डीआईआई की तरफ से, उसमें ज्यादा बिकवाली नहीं हुई है, तो कुछ पोजीशंस जो भी वाइंड डाउन हुई वो किसी और वजह से हुई है। कल आप देखिए डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस ने 863 करोड़ की बिकवाली की और एफआईआई ने 666 करोड़ की बिकवाली की है कैश में। ये आंकड़े इतने बड़े नहीं हैं।